ओके नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA Sankalp Kanstiya. स्वागत है आपका इस नए सेशन में, इस नए दौर में, जहां पे आप स्टार्ट करने वाले हैं आपका सीए इंटरमीडिएट का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, जिसका नाम है cost and management accounting, CA inter new batch by CA Sankalp Kanstiya. क्या आप कुछ नया सीखने के लिए तैयार हैं? Then let's get started guys. Super duper excited हूं मैं इस बैच के लिए, trust me, and I am sure बहुत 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 मजा आने वाला है। सो, यही यहां पे मेरे साथ जुड़ गए हैं मेरे बहुत सारे दोस्त from all over the country, ठीक है। I will not specifically name, but if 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 you can see तो कहां कहां से लोग हैं। सो दिल्ली, कोटा राजस्थान, बिहार, अजमेर, नागपुर, चंद्रपुर, सोमनाथ, जयपुर, मुंबई, हरियाणा, so on and so forth. The list is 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 endless. Wow. So क्या बोलते हो पब्लिक, एक्साइटेड हो? सीए फाउंडेशन का एग्जाम्स तुम लोग ने क्लियर uh, कर लिया है and time to rock the sessions. Very important topic and क्यों इंपॉर्टेंट है वो मैं आप लोग को धीरे धीरे बताते जाऊंगा। But yes, but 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 उसके पहले क्यों ना मैं अपने बारे में कुछ आप लोग को बता दूं, so that we are connected from day one. सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मेरे को आप सब लोग से चाहिए रहेगी throughout the sessions is that everybody has to be participative, ठीक है। जितना आप मेरे साथ कम्युनिकेट करोगे उतना अपने सेशंस में मजा आएगा and the better we will be able to be productive. तो एक वादा आप लोग को मुझे करना है that yes sir, one, we will be 100% attentive and communicative, and दूसरा sir, we will try to be 100% present in all the lectures. देखो जोश जोश में स्टार्ट तो सब करते हैं, ठीक है, बट फिर वही है जो कंसिस्टेंटली उसको ले जा पाता है ना, बस वही सिकंदर कहलाता है। सो 101% आप इंटर फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करेंगे। बस फॉलो करते रहिए जैसे जैसे मैं आपको बताते जा रहा हूं सारी चीजें, and I am sure you guys are going to crack it. But दो चीजें मेरे को आप लोग की तरफ से चाहिए गाइस, प्लीज वादा कर रहे हो ना। एक, non stop communication during the lectures, one, that's the most important thing, and दूसरा कंसिस्टेंसी, डिसिप्लिन, कि यस आज मुझे लेक्चर अटेंड करना है मतलब करना ही है। और मैं आपको बोल रहा हूं स्टार्टिंग के 10, 12, 15 लेक्चर्स में तो फुल 100% अटेंडेंस होगा, बट उसके बाद जो कंसिस्टेंट रह पाएगा, मैं आपको बताता हूं, वो ही आगे तक कंसिस्टेंटली एग्जाम को क्लियर भी कर पाएगा। This is what my experience of so many years of teaching, of so many years of being a student tells me guys, ठीक है। सो गेम उधर ही चेंज होता है।
यस, सो ठीक है, सो कम्युनिकेशन अपन करेंगे, टू वे कम्युनिकेशन, और स्पेशली ये देखो कैसा है, ऑनलाइन लेक्चर है, ठीक है। चलो लाइव में तो आप सो रहे हो, जाग रहे हो, आपका ध्यान है कि नहीं, आई हैव अ वे कि भाई मैं आपको देख के बता सकता हूं, बट अब यहाँ पे all of us are online, तो डिसिप्लिन मैं मेंटेन करवाऊंगा, एक्साइटमेंट मैं लेकर आऊंगा हर सेशन में, उसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बस आ जाना, बाकी टेंशन की बात है ही नहीं। और लेक्चर का टाइम है टू टू फोर थर्टी, तो टाइम तो मैंने ऐसा चूज किया है कि हाँ लंच के बाद या तो इस पार सो जाएंगे या उस पार बहुत अच्छी तरह से पढ़ के जाएंगे। तो पता है आपको मैंने क्यों ये टाइमिंग चूज किया? क्योंकि मुझे पता है ये टाइम पे सबको नींद आती है, बट मुझे अपने लेक्चर पे इतना कॉन्फिडेंट है कि आपको ना सोएंगे ना सोने देंगे, ठीक है। So that's, that's the whole thought process. तो चलो अब स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग के एक दो सेशन एकदम लाइट रखूंगा मैं, मजा आएगा आपको, एंड फिर धीरे धीरे टेक्निकलिटीज ऑफ दिस सब्जेक्ट में अपन जाएंगे, ठीक है। बट उसके पहले यू नो ये, ये सब चीजों के बारे में मैं डिस्कस करूं इन डिटेल, क्यों ना उसके पहले अपने बारे में कुछ चीजें बता दूं मैं आपको। चलो, मेरी इस टाइम पे अच्छी पढ़ाई होती है, शुभम बोल रहा है, very good, nice to hear that. तो, तो और आ, बोलते हैं ना, एक सोने पे सुहागा वाली बात हो गई है। तो so let me give you a small introduction of myself. So मेरा नाम है CA sankalp kanstiya, नाम तो सुना होगा सेनोरिटा, हम्म, हाँ है। So yes, by profession I am a chartered accountant and I am a company secretary as well. तो मैंने सीए और सीएस दोनों साथ में अपना स्टडीज किया था। I, I am from Mumbai, so Mumbai में ग्रेजुएशन uh, मेरा एनएम कॉलेज, नरसी मोनजी कॉलेज करके है, वहां से हुआ था। एंड बस वही टाइम पे सपने देख लिए थे कि यस सीए करना है एंड इस तरह से करना है कि दुनिया याद रखे। आज से अगर पंद्रह साल पहले मैं अपनी बात करूं तो दस बारह बारह पंद्रह साल पहले की बात करूं तो मैं भी आपकी जगह पर ही बैठा था, ठीक है। आंखों में सपने लिए, घर से हम चल तो दिए, जाने ये राहें अब ले जाएंगी कहाँ। राहें बहुत अच्छी रही है और मंजिल जो सीए की मंजिल थी वो भी ऐसे ही चलते चलते मिल गई। तो मैं बोल रहा हूं ना, I can imagine, I can just visualise कि बारह साल पहले जो मेरी सिचुएशन थी, you are exactly at the same place, right? Sir आपको इंटर में कितने अटेम्प्ट लगे थे? Good question. सो मेरा इंटर फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर हो गया था एंड कैसे हुआ था वो टिप्स एंड ट्रिक्स आप लोग के साथ मैं जरूर शेयर करते रहूंगा, ठीक है। So myself CA CS Sankalp Kanstiya, profession से as I told you chartered accountant. And अब मैंने जब सीए कंप्लीट किया तो सर आपने सीए करने के बाद सीधा जॉब करना किया आपने किया या आप सीधा teaching में आ गए? तो मैं आपको मेरी स्टोरी सुनाऊं।
सुनना चाहोगे मेरी स्टोरी? सीए बनने के बाद मैंने क्या किया था? Yes yes Shubham. Okay, so once I completed my chartered accountancy, ध्यान से सुनना, uh, मेरे को हमेशा teaching का ही काफी शौक था। I always wanted to be in this field. और मैंने सीए फाइनल में तब था जब मेरे थोड़े स्टूडेंट्स को पढ़ाना चालू कर दिया था और फ्रेंड्स को पढ़ाता था, तो मुझे काफी teaching का एक पैशन था। बट मेरे घर वालों ने बोला यार सीए हो गया है, सीएस हो गया है, निकल गया है तेरा फर्स्ट अटेम्प्ट में। uh, मेरा ऑलमोस्ट है ना ग्रेजुएशन तक सीएस कंप्लीट भी हो गया था और सीए भी by the age of before 22 I was already a chartered accountant. तो घर वालों ने बोला यार इतना अच्छा डिग्री लिया है तो सीधा teaching में क्यों जा रहा है, थोड़ा टाइम एटलीस्ट मार्केट का जॉब का एक्सपीरियंस तो ले, देख तो सही, तो उससे क्या तेरा थोड़ा पर्सनैलिटी भी डेवलप हो जाएगा and and you know students को जब पढ़ाएगा तो they will also get a better idea of practical world. तो मुझे ये आइडिया बहुत अच्छा लगा and that is when I joined JP Morgan, world की सबसे बड़ी financial services company is what I join. And वहां पे मैंने प्रैक्टिकली जो मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हूं ना वही सारा काम किया है। जी हाँ, cost management accounting and financial management. So I was a senior analyst in JP Morgan. So मैंने as a financial analyst join किया था। फिर एक साल बाद मेरा प्रमोशन हुआ, I was promoted to senior financial analyst and then I was in their asset management and financial due diligence team. And that is where मैंने ये सब्जेक्ट्स चूज किए, costing एंड एफएम। तो जो आप लोगों को पढ़ाने वाला हूं ना वो मैं प्रैक्टिकली कर चुका हूं, ठीक है। तो जो फाइनेंशियल एनालिसिस एक एफएम में पढ़ाऊंगा या costing में आप लोगों को जो मैं cost accounting, management accounting, marginal costing और ये सब चीजें कराऊंगा ना, ये सारी चीजें मैंने प्रैक्टिकली की है being a chartered accountant. And ये एक्सपोजर बहुत कम लोगों को मिलता है, मैं आपको बता रहा हूं। Yes, you know majority of public audit में जाता है, स्टैट ऑडिट, इंटरनल ऑडिट, या फिर टैक्स में जाता है, डायरेक्ट टैक्स हो गया, जीएसटी हो गया। I was the privileged one कि मैंने इन इन डिफरेंट फील्ड्स में काम किया और वो डिफरेंट फील्ड्स में काम करके आज थैंकफुली वही चीजें पढ़ाने का मौका मिल रहा है। So you are studying from somebody who has actually seen that world and मैं जब आपको वो कनेक्ट करूंगा ना वो दुनिया से, मजा आ जाएगा, ठीक है। बाकी बुकिश नॉलेज तो देखो सब होता ही है, देते ही है, बट जब मैं आपको कनेक्ट करूंगा कि प्रैक्टिकली कैसे एक एक मार्केट फंक्शन करता है, you know that's where you will realise the whole how the whole game changes. तो इससे ना आपको पढ़ने में भी मजा आएगा। अगर पढ़ाई को एज अ बर्डन लेके अपन लोग ने पढ़ा ना, then in that case it will become a big problem. But यही अगर मैं आपको प्रैक्टिकल चीजों के साथ कनेक्ट करता रहूंगा, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स के साथ कनेक्ट करता रहूंगा, आई गॉड मजा आ जाएगा। आपको लगेगा कि यस यार ये तो और पढ़ना है मुझे, और ये आपको रियलाइज हो जाएगा within one to two lectures that how I am going to connect you to the whole world. ध्यान से सुनना, to the whole world when I am teaching you this subject. ठीक है, सो खाली बुकिश नॉलेज नहीं, आपको एक सच्चा चार्टर्ड अकाउंटेंट बना के छोड़ूँगा मैं by the time you clear your intermediate, and I am sure inter के बाद फाइनल में भी आप अपन दोनों का साथ रहने ही वाला है। सो जब तक आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बनेंगे, I promise you to convert your personality into a different ball game altogether. मतलब बाहर निकलोगे तो लोग बोलने चाहिए, अरे भाई संकल्प सर से पढ़ा है क्या। तो that's how the efforts that we are going to make. ठीक है, सो जेपी मॉर्गन मैंने ज्वाइन किया after becoming a chartered accountant. वहाँ पे as I told you asset management team में था, into financial analysis, into research and all of due diligence thing. तो वो चीजें मैंने की, क्या होता है उस चीज में वो धीरे धीरे जैसे जैसे सेशंस होते जाएँगे मैं आपको बताते जाऊँगा। उधर मैंने अप्रोक्सीमेटली फोर इयर्स काम किया एंड देन फाइनली जब मुझे लगा कि यस वो पर्सनालिटी डेवलप हो चुका है, वो नॉलेज आ चुका है, तब मैंने अपने परों को और बड़ा किया और मैंने बोला कि चलो let's start my own coaching classes. And then Bombay में एक छोटी सी जगह लेके मैंने खुद की कोचिंग क्लासेस स्टार्ट की। वहाँ पे तब फेस टू फेस के लेक्चर्स होते थे, तब तो ये ऑनलाइन और ये सब सुना भी नहीं था। तो face to face lectures start किए मैंने, अराउंड टू टू थ्री स्टूडेंट्स थे फर्स्ट बैच में। एंड देन फिर बाद में वो एक कहावत है ना, हम तो चले थे कारवां बनता गया। तो बस ऐसा ही कुछ scenario was with me as well. फिर बाद में मैंने ऑनलाइन यूट्यूब पे कुछ मेरे लेक्चर्स डाले, विच सी ए फाइनल के लेक्चर्स थे वो, which was liked by students all over India. तो उस दिन रियलाइज हो गया कि boss online coaching is going to be the next big thing in the education market. And Covid के जस्ट पहले, कोविड के ही पहले इनफैक्ट मैंने ऑलरेडी ऑनलाइन कोचिंग स्टार्ट कर दी थी। That time I was more into CA final, then फिर ca inter का बैच लिया, and now there is no looking back. तो आज की तारीख में मैं सीए इंटरमीडिएट में paper number four which is cost and management accounting and paper number six A which is financial management, ये दोनों आप लोग को पढ़ाने वाला हूँ। एंड इन दोनों सब्जेक्ट में your expectation of marks should be, should be, guess करो, चलो कितना मार्क्स लाकर दिखाओगे मुझे, या चलो गेस करो मेरे एक स्टूडेंट को कितना हाईएस्ट मार्क्स आया है। चलो आप बताओ costing का, चलो पहले बताओ, अभी फिलहाल अपना costing का बैच चालू है। Let's discuss about costing. Any guesses how much is the marks that my student in CA intermediate cost and management accounting has scored?
शौनक केडिया बोल रहा है 85, गौरव बोल रहा है 90, प्राची बोल रही है 99, एक मार्क क्यों छुड़वा रही है? बाकी लोग कुछ अपना लगता है होमवर्क करके आए हैं। एंड यस, नकुम बोल रहा है 90 अप, आशु बोल रही है 90, एंड बाकी काफी सारे लोगों ने 100 भी बोला है। जिन्होंने 100 बोला है, यस, शायद वो अपना होमवर्क करके आए हैं। And yes, it was I think May 22 attempt, Mister Arin Ranka, he scored 100 out of 100 in this subject cost and management accounting. जी हाँ, और अगर वो कर सकता है देन डेफिनेटली आप भी कर सकते हो। तो वो भी आप ही के जैसे आ, मेरा लाइव प्लस गूगल ड्राइव का स्टूडेंट था। He cleared the examination in first attempt with uh, golden marks and created history by scoring 100 out of 100. तो अब आप लोगों के लिए एक बेंचमार्क बन गया है। बॉस, मुझे पता नहीं है कि आप बाकी सब्जेक्ट्स में कितना क्या स्कोर करने वाले हो, बट मेरा ये एक सब्जेक्ट है, मैं आपको बता रहा हूं, इस एक सब्जेक्ट की वजह से आपका मैं पूरा का पूरा सीए इंटरमीडिएट निकलवा दूंगा, ये मेरा वादा है। हम्म, चलो, आपको मैं मेरा पूरा सीए इंटरमीडिएट निकलवा दूंगा, ये मेरा वादा है, just on the basis of this one और one and half subject costing plus मैं एफएम को भी गिन लेता हूं, तो ये दोनों को मिला के 150 marks is and should be your focus. And अगर वो फोकस के साथ अपन पढ़ने वाले हैं then in that case there is no looking back. मतलब एक वर्ड भी कहीं पे भी अपने को मिस आउट नहीं करना है। That's the intensity that I want from each one of you. क्या बोलता है public? Are you all ready for it guys? Yes, चलो then let's do it. So आज आप लोग को अपनी बुक में लिखना है that I will score 90 plus marks, and ये आपका एक मैनिफेस्टेशन होना चाहिए। और ये जब आप अपना नोटबुक ओपन करोगे एवरी डे आपको पहले ये लाइन दिखनी चाहिए that I am going to score 90 plus marks in costing and FM. तो I am going to score, I am going to score 90 plus marks. Sir 90 plus क्यों लिखवा रहे हो, 100 ही लिखवाओ ना। देखो इच्छा तो वही है, but let's be realistic. So 90 plus लिखते हैं, लेट्स बी रियलिस्टिक। ये भी आ गया तो मैं बोल रहा हूं इससे बड़ी बात अपने लिए और कुछ नहीं होगी, right? So this is the first thing that you are going to write नाम के ऊपर, I am going to score 90 plus marks in my in my CA inter costing exams.
एवरी डे इसको देख के एक मोटिवेशन लेना है, एट द सेम टाइम अपने आप को पुश भी करना है दैट देखो 90 ऐसे ही नहीं आता है, अपन सबको पता है एक सीए लेवल का एग्जाम है, so all of us know the intensity level institute का हाई रहता है ऐसे सब पेपर्स में। लोगों का इतने मार्क्स का फ्रैंकली स्पीकिंग अटेम्प्ट भी नहीं होता है। वो वो अटेम्प्ट में ना मैंने ना कुछ इंटरव्यूज लिए थे एग्जाम के बाद यूट्यूब पे, मैंने मेरा रिव्यू दिया था पेपर का दैट अगर आपका इस पेपर में 85 टू 90 के बीच में अटेम्प्ट हुआ है then it's a good thing that you have done. Little did I know कि कुछ महीनों बाद, दो महीनों बाद मुझे ही मेरा स्टूडेंट आके एक रिजल्ट देगा दैट सर आप 85 टू 90 अटेम्प्ट करने की बात कर रहे हो, मैं 100 मार्क्स लेकर आया हूं। So this is what is going to be our goal, ठीक है, आपका और मेरा ताली दोनों हाथ से बजती है। मुझे भी उतने ही एफर्ट्स डालने हैं टू इंश्योर दैट आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो so that we can reach to this milestone. At the same time आपसे भी मैं इतनी ही मेहनत करवाऊंगा so that we reach to this milestone. तो अगर यहां पे रीच करना है तो कहना इसे बहुत सारे राइटिंग प्रैक्टिस की जरूरत पड़ेगी और उसके लिए मैं आप लोगों को पहले क्लास में करवाऊंगा, फिर थोड़ा थोड़ा रोज होमवर्क भी दूंगा। तो प्रॉमिस नंबर टू, क्या आप लोग रेगुलरली होमवर्क करके आओगे मेरे लेक्चर्स में? ठीक है, बिकॉज तो ही आपको समझ में आएगा ना, प्रैक्टिस करोगे तो ही समझ में आएगा कि हाँ भाई क्लास में सर ने जो पढ़ाया है वो हम भी खुद से कर पा रहे हैं या नहीं, because this subject is all about practice. ठीक है, सो होमवर्क भी अपने को अच्छी तरह से करना है and this is going to be your motivation from now on. Alright guys, चलो सर बहुत बढ़िया, we are now super excited to start. Done, promise मिल गया है मुझे सबकी तरफ से and that's what I want. चलो ग्रेट है। अब let me tell you one thing, ये एक नया सब्जेक्ट है जो आप लोग पढ़ रहे हो, ठीक है। आई एम अज्यूमिंग कि आप लोग सब लोग मेजरली, uh, ठीक है, at least more than 80% of the crowd has cleared CA foundation and अब तुम लोग इंटर में फर्स्ट टाइम आए हो, ठीक है। सो इंटरमीडिएट का मैं पहले आप लोग के साथ सिलेबस डिस्कस करता हूं एंड देन फिर मैं आपको बताता हूं कि इसमें अपने सब्जेक्ट्स का क्या रोल रहेगा। सो सीए इंटरमीडिएट, आज की तारीख में इस सीए इंटरमीडिएट को सीए इंस्टीट्यूट ने दो ग्रुप में डिवाइड किया है, ग्रुप वन एंड ग्रुप टू। ग्रुप वन में उन्होंने तीन सब्जेक्ट्स रखे हैं। पहला सब्जेक्ट है एडवांस अकाउंट्स, दूसरा सब्जेक्ट है law, corporate and other laws, and तीसरा सब्जेक्ट है टैक्सेशन। इस टैक्सेशन में डीटी आईडीटी दोनों आ गया। एंड फिर आता है अपना ग्रुप टू। ग्रुप टू में तीन सब्जेक्ट्स हैं। पहला सब्जेक्ट है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, जिसको मैं प्यार से costing ही बोलूंगा। दूसरा सब्जेक्ट है ऑडिटिंग, ठीक है, एंड थर्ड सब्जेक्ट है आप लोगों का एफएम and SM, right? So इसमें से जो सब्जेक्ट्स मेरे हाथ में है, जो मैं आप लोगों को कवर करवा के फुल आउट ऑफ फुल लाने वाला हूं, are going to be costing and FM, ठीक है? ओके, अब इसमें आप लोग क्या क्या पढ़ चुके हो? सो कैन आई से भाई चलो अपने लोग एडवांस अकाउंट्स, मतलब अकाउंट्स बेसिकली पढ़ चुके हैं, थोड़ा बहुत आइडिया है। लॉ अपन लोग पढ़ चुके हैं। This is a totally new subject for you, taxation, right? Costing is totally new subject for you. Auditing is a totally new subject for you. FM, financial management, is a totally new subject for you. And strategic management is also totally new subject for you. तो all together कितने नए सब्जेक्ट आप पढ़ने वाले हो इंटरमीडिएट में? Well, it is going to be 4. And इसीलिए कहते हैं कि intermediate is the most crucial stage of your, uh, CA journey. ठीक है? सो क्या सीन है पता है? अब ये जब आप फाइनल में जाओगे ना, तो फाइनल में ग्रुप 1 में है FR which is accounts, group 1 में है ऑडिट, ग्रुप 1 में है एसएफएम। कैन आई से ये तीनों के तीनों सब्जेक्ट आपके जो इंटर में वही फाइनल में। ग्रुप 2 में डीटी आईडीटी, कैन आई से ये डीटी आईडीटी अपन लोग इंटर में भी पढ़ चुके हैं। सो सीए फाइनल में कोई नया सब्जेक्ट नहीं आएगा, सीए फाइनल में वही सब होगा, उसका एडवांस लेवल होगा जो आप इंटरमीडिएट में पढ़ चुके हो already. Getting me? So that is where intermediate becomes the most important and crucial level, because अगर इसको कर डाला तो लाइफ समझ लो झिंगा लाला। ऑलराइट, चलो। सो गौरव का क्वेश्चन है सर बुक कितनी पेज की बनाए, सब बताऊंगा धीरे धीरे, एक एक चीज आप लोग को मैं everything I will be telling you all, but just telling you all that चार नए सब्जेक्ट है, ठीक है। So that is where our focus should specifically increase in these 4 subjects. Law में ऑब्वियसली एक एडवांस लेवल पढ़ोगे आप, अकाउंट्स में एक एडवांस लेवल पढ़ोगे, बट एटलीस्ट एक आइडिया है अपन को इन दोनों सब्जेक्ट का। तो आओ ये चार सब्जेक्ट को अब अपन कैसे मैनेज करने वाले हैं उनको समझने की कोशिश करते हैं। तो पहले मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने जब सीए का एग्जाम दिया था, चलो आप, आप लोग मुझे बताओ, ये जो सीए इंटरमीडिएट अभी आया है ये न्यू सिलेबस का है, इसके पहले जो इंटरमीडिएट था उसमें कितने सब्जेक्ट्स थे टोटल मिला के, ग्रुप 1 ग्रुप 2 मिला के कितने सब्जेक्ट्स थे? चलो लेट मी सी आप लोग क्या जवाब देते हो, कौन बोलो। हाँ करेक्ट। सो आप लोग सब लोग को पता है सर, पहले तो है ना 8 सब्जेक्ट्स हुआ करते थे, Absolutely correct. So पहले तो there used to be 8 subjects, उसको अब इंस्टीट्यूट ने 6 कर दिया है। Now let me tell you कैसे ये ट्रांजिशन हो रहा है। मैंने जब अपना ca inter का एग्जाम दिया था, हमारे टाइम पे होता था PE2, प्रोफेशनल एजुकेशन 2। सो PE2 में हमारे टाइम पे there used to be 6 subjects. Yes, you heard that right, there used to be 6 subjects. उसके बाद में उन्होंने लाया आईपीसीसी। आईपीसीसी में there used to be 7 subjects. फिर उन्होंने लाया इंटरमीडिएट। इंटरमीडिएट में there used to be 8 subjects. फिर अब उन्होंने लाया CA इंटरमीडिएट न्यू कोर्स। इस CA इंटरमीडिएट न्यू कोर्स में वो वापस से उस लेवल पे आ गए हैं जो लेवल पे मैंने सीए का एग्जाम दिया था as a PE2 student, and which is yes 6 subjects again. तो एक कहावत है ना, history repeats itself, this is what has happened here. So अब वापस से उन्होंने 6 सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस कर दिए। तो हमारे टाइम पे भी ये accounts, law, tax, uh, costing, audit and FMSM की जगह पे there used to be a subject IT, information technology, but वो अब उन्होंने रिमूव करके एफएमएसएम डाल दिया है। और costing और एफएम जब मैंने एग्जाम दिया था it used to be of 100 marks together. जी हाँ, तो costing के 15 चैप्टर प्लस एफएम के 9 चैप्टर सब मिला के खाली 100 मार्क्स का था। तो इंस्टीट्यूट को किसी ने सजेशन दिया कि भाई इतने सारे चैप्टर्स एक सब्जेक्ट में 100 मार्क्स के लिए कैसे रख रहे हो आप। देन उन्होंने costing को सेपरेट किया एंड costing को फुल 100 मार्क्स का किया एंड एफएम को सेपरेट करके 50 मार्क्स के लिए यहां पे पेपर 6A में उन्होंने डाल दिया। Just giving an idea of how transitions happen in a course like chartered accountancy. तो पहले 8 कोर्सेज थे, 8 चैप्टर्स, 8 सब्जेक्ट्स थे, फिर 7, पहले 6 थे, फिर 7 हुए, फिर 8 हुए, फिर वापस से अब 6 चैप्टर्स हो गए, 6 सब्जेक्ट्स हो गए। अच्छा मुझे बताओ, पासिंग आप लोगों को पता है कैसे पास होता है आदमी? ठीक है, आई एम श्योर आप लोग को रैंक लाना है, आई एम श्योर आप लोग को उससे भी अच्छा स्कोर करना है, बट अगर just, just if I have to ask you कि अगर आपको एग्जाम्स पास करना है देन इन दैट केस कितना मार्क्स स्कोर करना पड़ेगा? Can anybody tell me guys, can anybody tell me? So okay, so can I say group 1 and group 2? Yes, 40 in each subject. अभी तो एक सीरीज आई है हाफ सीए, उसमें भी उसने ये चीज एक्सप्लेन की है, तो आई एम श्योर आप लोग को ये पता ही होगा अब तक that 40 in each subject and 50 in aggregate. तो सर कैसे होता है ये एक बार बता दो आपको, ठीक है। चलो मैं अज्यूम कर रहा हूं कि ये मेरा ही सब्जेक्ट आप फर्स्ट पढ़ रहे हो एंड देयरफॉर मैं उस हिसाब से एक एक चीज आपको बताने वाला हूं। 40 in each subject and 50 in aggregate. दूसरा चीज, एक, अ, इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो उन्होंने चेंज किया है इज दैट पहले आप इंटरमीडिएट का कोई भी ग्रुप पास करते थे या रादर ग्रुप वन ही स्पेसिफिकली पास करते थे, तब भी आपको आर्टिकलशिप का ट्रेनिंग के लिए स्टार्ट करने को अलाउ करती थी इंस्टीट्यूट। अब इंस्टीट्यूट ने वो रूल चेंज कर दिया है एंड बोला है कि बॉस जब तक दोनों ग्रुप क्लियर नहीं होता है तब तक आप आपका आर्टिकलशिप स्टार्ट नहीं कर सकते। So that where my easy suggestion to you is give both the groups for sure. And I am sure आप लोग सब लोग costing का बैच अटेंड कर रहे हो, लेक्चर अभी अटेंड कर रहे हो, तो आई एम अज्यूमिंग कि सीधी सी बात है आप सब दोनों ही ग्रुप देने वाले होंगे। एक रैंक का चांस है, दूसरा सेट ऑफ का भी चांस है, तीसरा जब तक दोनों ग्रुप नहीं होता आर्टिकलशिप स्टार्ट नहीं होगी, आर्टिकलशिप स्टार्ट नहीं होगी तब तक आपका फाइनल का अटेम्प्ट नहीं आएगा। तो इट इज ऑब्वियस कि एंड ऑफ द डे तो मुझे सीए फाइनल में जल्द से जल्द पहुंचना है, तो क्यों ना दोनों ग्रुप दूं, एंड डेफिनेटली अचीवेबल है विद प्रॉपर गाइडेंस, और उसके लिए तो हम यहाँ पे बैठे ही हैं। तो सर कैसे हम लोग ये एग्जाम को पास करेंगे आप जरा बताओ। तो now you have to answer me, ठीक है। आप लोग ने ये तो बोल दिया 14 ईच सब्जेक्ट, 15 एग्रीगेट, 2 मिनट लेके अब मैं आप लोगों को बोलता हूं कि भाई देखो अगर ऐसा सिनारियो है, अगर ऐसा सिनारियो है तो आप मुझे बताओ कि क्या ये बंदा से मिस्टर, आप लोग में से किसी का नाम लेता हूं, तो अकाउंट्स में, लॉ में और टैक्स में इसका मार्क्स देखना भाई, इसका मार्क्स है 45, 75, 35, चलो 45, 55, 35। क्या ये स्टूडेंट ग्रुप 1 में क्लियर है क्या? और से उसका ग्रुप 2 का मार्क्स भी मैं आपको बताता हूं। से costing में उसको आया है 58, अ, ऑडिट में उसको आया है 57, एफएमएसएम में उसको आया है 38। बोलो टोटल बोलो, क्या ये बंदा एक भी ग्रुप में पास है क्या? Well unfortunately he is not clear in either of the groups. अगर मैं इसका टोटल करता हूं तो 90 एंड 100, 135 हो रहा है, बराबर है। एंड यहां पे टोटल करता हूं तो इसका टोटल हो रहा है 153। इवन दो यहां पे इसका 50 इंटू 3, 50 का आपको एग्रीगेट चाहिए तो 50 इंटू 3, 50 का एग्री, 150 का एग्रीगेट होता है। ये होते हुए भी ये बंदा है fail just because he has not scored 38 in each subject. And, and, and यहां पे 135 आया इसको, बराबर है। सो आइडियली 135 तो 150 का भी टोटल नहीं है। एंड यहां पे उसको एक सब्जेक्ट में कम भी है, यहां पे also we will say he is fail.
तो दैट टेल्स अस दैट कोई भी सब्जेक्ट को लाइटली नहीं लिया जा सकता है, because every subject we have to score the golden marks and that is 40। तो चलो भाई, ये वाला फर्स्ट स्टूडेंट तो अपना क्लियर नहीं हो पाया, कोई बात नहीं। अब आपको बताना है क्या ये सेकंड स्टूडेंट क्लियर हो पाया क्या। इस सेकंड स्टूडेंट का मार्कशीट कुछ ऐसा है, इस सेकंड स्टूडेंट का मार्कशीट कुछ ऐसा है, एडवांस अकाउंट्स, लॉ, टैक्सेशन, ठीक है, एंड दूसरा ग्रुप 2 में कॉस्ट, ऑडिट एंड से एफएमएसएम, ठीक है। इसका मैं मार्क्स बता रहा हूं आप लोगों को, आपको बताना है वेदर ही इज क्लियर और नॉट। से 55, 55 एंड 50, एंड यहां पे मैं लिखता हूं से 48, 48, 32 एंड 56। अब आप बताओ क्या ये क्लियर है या नहीं। सबसे पहले टोटल करो, टोटल कितना आ रहा है यहाँ पे इसका? मिनिमम ग्रैंड टोटल 150 तो चाहिए, क्योंकि एग्रीगेट, एग्रीगेट तीनों का मिला के 50 होना ही चाहिए, तो 50 इंटू 3 150, तो क्या 150 हो रहा है क्या? द आंसर इज सर 160 हो रहा है। एंड यहाँ पे चलो बोलो बोलो, टेल टेल, सो 48 प्लस 32 प्लस 56 एंड यहाँ पे इट इज 136। तो कैन आई से this is where he is fail, but at least ये बंदा ग्रुप 1 में पास हो चुका है। तो अब समझ में आ रहा है कैसे पास होते हो आप, कैसे पास होते हो आप, समझ में आ रहा है। अब मैं आप लोग को बताने वाला हूं जो थर्ड चीज, मैं उसके बारे में बोलूंगा नहीं कुछ, थर्ड चीज खाली मैं डायरेक्टली एक एग्जांपल के थ्रू बताऊंगा, आपको बताना है क्या सीन हो रहा है इस केस में। ध्यान से देखना गाइस, ध्यान से, ध्यान से देखना अब मेरे इस एग्जाम्पल को, चलो, ध्यान से देखना मेरे इस एग्जाम्पल को। आप लोग को बताना है पास या फेल, आप लोग को बताना है पास या फेल। एक मिनट, हाँ चलो गाइस, आप लोग को बताना है क्या सीन है इसका। Group 1 pass, group 2 pass, both group pass, what is it, what is it, बोलो। खाली पास मत लिखो, हाँ पूरा बताओ। Only group 1 pass, only group 2 pass, both group pass और व्हाट इट इज, सोच समझ के।
Correct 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 sir ये तो भगवान का आदमी है लगता है। 165 एंड इधर का टोटल 144। अब एग्रीगेट 150 है, सो एग्रीगेट के हिसाब से अगर मैं देखूं तो 165 है इसको भाई साहब को इसमें, तो ग्रुप वन तो क्लियर है, वो वन साइड 150 के ऊपर भी है, 40 के ऊपर भी है। ग्रुप टू में इंडिविजुअली 40 है बट एग्रीगेट 150 नहीं है, बट बिकॉज बंदे ने दोनों ग्रुप साथ में दिया है तो इसका ग्रैंड टोटल हो रहा है, इसका ग्रैंड टोटल हो रहा है 309 मार्क्स। ठीक है, 309 मार्क्स। एंड अगर इसको ये 309 मार्क्स आया है तो एग्रीगेट 6 का 6 इंटू फिफ्टी थ्री हंड्रेड, सो 6 इंटू फिफ्टी थ्री हंड्रेड, तो क्या ये 300 से ज्यादा है? यस। एंड दूसरा, क्या 40 मार्क्स मिनिमम सब में मिला है? यस। एंड सिंस दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड है, he will be declared pass in both the groups. जी हां, इसी को कहते हैं सेट ऑफ बेनिफिट। तो ये जो भी स्टूडेंट है, यस, <laughs> सेट ऑफ से पास हुआ है। कैसे सेट ऑफ? भाई 144 है, उसमें 40 40 तीनों में है ही, बट एग्रीगेट में अटक रहा है। This can borrow few marks from group one such that उसका भी 150 हो जाए और वो क्लियर हो जाए। क्या आप लोगों को समझ में आ गया एवरीबॉडी गाइस? ठीक है, देखो ये सब छोटी छोटी चीजें हैं, हो सकता है आपको पता हो, हो सकता है नहीं पता हो, बट अगर नहीं पता है तो पता होनी चाहिए। That's the reason I am telling you each and everything at the beginning itself. ठीक है, चलो डन। अब एक और छोटा सा लास्ट एग्जांपल लेता हूं, इसके थ्रू भी एक और नया कॉन्सेप्ट बता दूंगा जो शायद आप लोग ने ना सुना हो, सुना हो तो अच्छी बात है। ये है ग्रुप वन, ये है ग्रुप टू। ग्रुप वन का इसका टोटल है से एडवांस अकाउंट्स 55, लॉ 55, टैक्स 55, 165। आप लोग का ग्रुप वन का आंसर मेरे पास आ चुका है, बट अभी देखना कॉस्ट 65, ऑडिट 35 एंड एफएमएसएम 45। अब आप मेरे को बताओ, इसका टोटल देख लेते हैं कितना है।
इसका टोटल है 145। तो अगर मैं 145 प्लस 165 करता हूं तो 310 है, तो एग्रीगेट तो हो रहा है, बट क्या होगा इस, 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 इस स्टूडेंट का क्या होगा आप लोग बताओ। चलो इस बंदे का क्या होगा, तुम लोग थोड़ा सोच समझ के बताना। टोटल इसका 310 हो रहा है, ध्यान रखना इसका टोटल 310 हो रहा है। अब क्या होगा इसका? Tell me what will be the result given by ICAI CA Institute to this student. Very nice, very nice Shaunak, very nice. तो चलो यस, सो ये सिचुएशन में ये जो स्टूडेंट है वो बोलेगा मेरा ग्रुप 1 पास है सर, मेरा ग्रुप 1 पास है, एंड ग्रुप 2 के costing में इसको आया है एग्जेम्पशन, बट बाकी दोनों रीअपियर करना पड़ेगा। Remaining to reappear, remaining to reappear. अभी अंडरस्टैंडिंग? तो इसको क्या बोलते हैं? एग्जेम्पशन। इसको क्या बोलते हैं? एग्जेम्पशन। सो अगर आपको 60 से ज्यादा कोई भी सब्जेक्ट में आता है, आपको वो सब्जेक्ट वापस देने की जरूरत नहीं है, आपको वो सब्जेक्ट वापस देने की जरूरत नहीं है। ए, समझ गए? Got it guys? So exemption is also a concept that you should know. आप तो भाई पास ही होने वाले हो, कोई टेंशन ही नहीं है मुझे, बट सिर्फ बता रहा हूं चीजों के बारे में। हम्म। <laughs> चलो डन। सो आइए स्टार्ट करते हैं अपना ये, अ, session with some more information. चलो अब अपन क्या-क्या कंटेंट पढ़ने वाले हैं and how it is all going to work out, मैं आपको एक बार आइडिया दे देता हूं। सो अपन ने एनरोल किया है paper 4 cost and management accounting 100 marks के लिए, ठीक है। आपको, आपको यहां पे क्या-क्या कंटेंट हमारी तरफ से मिलने वाला है, तो से आपको, से आपको हमारी तरफ से सर कुछ 65 वाला आया है क्या? मतलब, अ, नकुम तेरा क्वेश्चन नहीं समझा मेरे को। तो उसको 65 को उसको एग्जेम्पशन, उसको वापस से ये देने की जरूरत नहीं है। बच्चे दो में उसको 150 माइनस 65 रिमेनिंग मार्क्स स्कोर करना है, वैसा।
डन। वैसा चलो अब आते हैं अपन लोग पेपर फोर के ऊपर। Paper four CMA cost and management accounting, hundred marks is what we are going to start with. ठीक है, इस चैप्टर, इस सब्जेक्ट में आईसीएआई के लिए मैं अभी जो भी चीजें डिस्कस कर रहा हूं आईसीएआई के नजर से, तो देखो from the angle of ICAI क्या हो रहा है ये देखना। एक आपको पढ़ना पड़ता है इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल। कहां से मिलता है ये इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल? ICAI.org के बीओएस नॉलेज पोर्टल पे। खाली ये पढ़ के, मॉड्यूल पढ़ के हो जाएगा क्या? The answer is no. इसके बाद आपको पढ़ना पड़ता है समथिंग कॉल्ड एज आरटीपी। आरटीपी का मतलब सुना है तुम लोग ने? Guys anybody of you please write down, let me know क्या होता है आरटीपी। आरटीपी का मतलब होता है रिवीजन टेस्ट पेपर, जो हर अटेम्प्ट के पहले हर सब्जेक्ट के लिए सीए इंस्टीट्यूट निकालता है। सो वो हो गया आरटीपी। अच्छा, इसके अलावा इंस्टीट्यूट का और एक मटेरियल होता है जिसका नाम है एमटीपी। एमटीपी का मतलब क्या होता है बेटा? इसको बोलते हैं मॉक टेस्ट पेपर। इसको बोलते हैं मॉक टेस्ट पेपर। ओके, उसके बाद में और कुछ पढ़ना पड़ेगा क्या सर? हाँ, पास्ट पेपर्स। भाई आईसीएआई के पास्ट पेपर्स भी तो देखने पड़ेंगे अपने को कि how is it going, right? So past papers भी पढ़ना पड़ेगा। एंड लास्ट में जो अपने को एक चीज पढ़नी है वो है old practice manual, something called as old practice manual. जब ये पांचों चीजें पढ़ोगे ना, तब जाके, तब जाके आपका ये पेपर इतनी अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा कि आपको मिल जाए हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड। बट ये सब पांच चीज अलग-अलग करने जाओगे तो इतना टाइम तो आपके पास है नहीं। एंड एक जगह जब जमा हो पांचों module, RTP, MTP, past paper, old practice manual, जी हाँ, this is going to be the part of our content जिसको अपन बोलेंगे optimised book, which is a authored book जो आपके घर पे आने वाली है, आपके पास हो सकता है आपके पास आ भी चुकी हो। And the content of optimized is one, two, three, four, five. तो पांच अलग-अलग चीजें पढ़ू, क्यों ना उससे जग, अच्छा ये पांचों को एक ही में समेट के ऑप्टिमाइज्ड पढ़ा जाए। क्या बोलता है पब्लिक, सही है? और एग्जाम टाइम पे इन सबको रिवाइज करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो जाता है, तो इसके लिए ऑप्टिमाइज्ड है आपकी डिटेल्ड बुक। इसके साथ मैं आपको दूंगा इसके साथ मैं आपको दूंगा एग्जाम के लिए आपके दिमाग में मैजिक हो जाए तो वो हो जाएगी magic book, which will be a summary version of your optimized. So जैसे ऑप्टिमाइज्ड डिटेल्ड बुक जिसमें module, RTP, MTP, past paper, old practice manual सब कुछ कवर्ड है, वैसे ही उसी का एक शॉर्ट फॉर्म या समरी वर्जन जिसको अपन बोलते हैं, that basically is your magic book. तो ये दो बुक से अपन लोग मेजरली पढ़ने वाले हैं। Are you all ready and excited? मैं आपको बताऊं, इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट जब करता है तो इंस्टीट्यूट का देखो, अभी मैं आप लोगों को जहां पे लेके जा रहा हूं, जिंदगी में जब तक आप सीए बनोगे तब तक कम से कम, कम से कम 500 बार जाओगे आप, and that is ICAI dot O R G. इसमें स्टूडेंट सेक्शन पे कलेक्ट करना है और बीओएस नॉलेज पोर्टल पे क्लिक करना है। बीओएस नॉलेज पोर्टल पे जैसे ही क्लिक करोगे इधर आएगा click here to visit BOS knowledge portal. Immediately आप उस पे क्लिक करोगे, जैसे उस पे आप क्लिक करोगे you will get all the information here. इसमें, इसमें से आप तो अब जैसे देखोगे CA study material new scheme, click on this CA material new scheme, foundation, intermediate, final. यहां पे आपको क्लिक करना है इंटरमीडिएट पे। जैसे ही आप यहां पे इंटरमीडिएट पे क्लिक करोगे आपको दिख जाएगा group 2 paper 4 CMA cost and management accounting. And जैसे ही आप यहां पे क्लिक करोगे you will get the link for all the topics. But क्या अब आपको ये ओपन करने की जरूरत पड़ेगी क्या? Well the answer is no, क्योंकि आपके पास है ऑप्टिमाइज्ड। क्या इसका एक एक सम ऑप्टिमाइज्ड में सॉल्व है? The answer is yes. Everything that is given here, भले ही वो थ्योरी हो, भले ही वो प्रैक्टिकल क्वेश्चन हो, हर एक चीज मैं आप लोग के साथ, भले ही वो कोई भी कॉन्सेप्ट हो, वो सब चीज आपके ऑप्टिमाइज्ड में आपको मिलेगी। और खाली यही नहीं, ये तो खाली मॉड्यूल हुआ, इसके साथ आरटीपी, एमटीपी, पास्ट पेपर्स, सब चीज, ओल्ड प्रैक्टिस मैनुअल के questions, everything is covered in the book that you have. तो एग्जाम टाइम पे आपको पता है कि आपको ये पांच चीज अलग से करने की जरूरत नहीं है, एक क्लैरिटी ऑफ थॉट होना चाहिए एंड वो क्लैरिटी ऑफ थॉट अपने को आ जाएगा अपने ऑप्टिमाइज से। और मैंने चैप्टर्स का नंबरिंग भी कुछ इस हिसाब से ही किया है। सो मेरे ऑप्टिमाइज में भी चैप्टर नंबर 6 कॉस्ट शीट ही है, इंस्टीट्यूट ने भी कॉस्ट शीट ही लिया है। तो इंस्टीट्यूट को देख के ही मैंने अपना बुक बनाया है ताकि मेरे से कोई भी चीज मिस ना हो जाए एंड एक एक फ्लो अपना यही इस पे बना रहे। बिकॉज एज अ स्टूडेंट आपको चाहिए, आप इंस्टीट्यूट का एग्जाम दे रहे हो तो सब इंस्टीट्यूट के हिसाब से ही करवाना सर, तो इंस्टीट्यूट के हिसाब से ही करवाया। आपके बुक में जो मैंने सम सॉल्व करवाया है वो भी मैंने इंस्टीट्यूट के हिसाब से ही सॉल्व किया है, सो दैट आपको एक कॉन्फिडेंस रहे that yes sir as per ICAI ही जा रहे हैं। हाँ, जब मैं उसको आपको समझाते वक्त सॉल्व कराऊंगा तो उसको सिंप्लीफाई वे में करवाऊंगा, बट इंस्टीट्यूट का बुक अब आपको रिफर करना नहीं है। ऑप्टिमाइज्ड विल इंक्लूड एवरीथिंग। समझ में आया? एवरीबॉडी इज क्लियर? तो ये से फॉर एग्जांपल इनिशियल पेजेस है, तो यहाँ पे ये इनिशियल पेजेस है, यहाँ पे इंस्टीट्यूट ने पूरा अपना पोर्शन दिया है, वो सब मैं अभी आपको गो थ्रू करवाऊंगा। चल ठीक है, done guys. So I hope समझ में आ गया होगा कि अब करना ये सब है। और ये मैं आपको बता रहा हूं, पेपर वन टू थ्री फाइव सब में आपको ये पांचों चीज करके ही जाना है if you want to score good marks. हाँ गाइस, मतलब रैंक के अगर अपने को एम करना है देन ये सारी चीजें अपन करके जाएंगे तो ही अपने को फर्स्ट अटेम्प्ट या रैंक हासिल हो पाएगा। एंड आई एम श्योर आप जो भी क्लास कर रहे हैं, जहां से भी कर रहे हैं, ये सारी चीजें आपको वहां से मिल जाएगी। एटलीस्ट costing एंड एफएम के लिए मैं आपको अश्योरिटी देता हूं that only do my book, nothing else. यार हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड अरिन रांका का मैंने एक एक इंटरव्यू लिया था, you can listen in that, even he did only these two things. Okay guys, तो अब वो भी एक टेंशन गया, अदरवाइज वो भी एक टेंशन रहता है, और ये भी पढ़ना पड़ेगा, वो भी इधर से भी पढ़ना है, उधर से भी पढ़ना है, उससे अच्छा एक जगह पे सब चीज आ गया। सो, एक आदत, एक, एक कहावत है, डू बोलते हैं ना, take multiple books and study them once, और take one book and study it multiple times. क्या करना चाहोगे आप? वन बुक मल्टीपल टाइम्स या मल्टीपल बुक वन टाइम? बोलो, जवाब, जवाब चाहिए मुझे, जवाब चाहिए मुझे। वन बुक मल्टीपल, सर कंफ्यूज कर दिया। अरे एक ही बुक को मल्टीपल टाइम पढ़ू या मल्टीपल बुक में एक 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 बार करूं और कंफ्यूज रहूं? हम्म, जब बात। So one book multiple times is going to be our mantra, is going to be our mantra. Sir suppose institute ने कुछ, आपने बुक अभी प्रेजेंट कर दिया है, लॉन्च कर दिया, हमारे पास बुक आ गई। सपोज इंस्टीट्यूट ने अगर कुछ नया इंट्रोड्यूस किया तो कोई नया सम लेकर आ गई, कोई नया क्वेश्चन आरटीपी में आ गया लास्ट मोमेंट पे या कुछ, तो किसका है ये तुमको इंतजार मैं हूं ना। तो भाई अपन है आपके साथ, जब तक आप चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं बन जाते ना, तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ रहेगा। सो आपको उस चीज की टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। कोई भी अपडेट आने दो, कोई भी, कोई मुश्किल, कोई परेशानी आए, तुम्हें लगे कुछ ठीक नहीं हालात, मुझसे कहो। चलो तो yes, I'll be there for you, I'll be there for you. Sir music class ले रहे हो या costing क्लास ले रहे हो? चलो, so you don't have to worry, just one WhatsApp away and आपके हर एक चीजों का हल हो जाएगा। ठीक है गाइस, डन, ओके। बस एक ही चीज चाहिए आपकी तरफ से, डिसिप्लिन, कंसिस्टेंसी। ओके चलो, so that's how the system works. तो सर एक बार ऑप्टिमाइज्ड बुक आप बता दो क्या है एंड कैसे इसमें पूरा का पूरा सिस्टम है। तो चलो आओ, let's let me take you through the whole optimized book और कैसे मैंने इस, इस बुक को बनाया so that it can be very useful to you. तो क्या-क्या चीजें मैंने इसमें इंक्लूड की है आप लोगों को ये बताना मेरे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, सो दैट आप लोग भी उसी पैटर्न को फॉलो करो। तो चलो आओ, अ, कोई भी एक चैप्टर मैं पिकअप करता हूं मेरी ऑप्टिमाइज में से, अ, से फॉर एग्जांपल कॉस्ट शीट। चलो कॉस्ट शीट को अगर आप लोग पिकअप करता हूं मैं, तो सबसे पहले अगर आप लोग नोट करोगे तो there will be a motivational quote. Boss motivation तो लाइफ में सबको जरूरत पड़ती है, क्या आप क्या मैं, सबको जरूरत पड़ती है। तो पहले it starts with a motivation quote and उसके नीचे आप लोग देखोगे there is a analysis of marks कि भाई कौन से अटेम्प्ट में कितने मार्क्स के लिए आया है, सो दैट आपको एक ट्रेंड पता रहे उस बेसिकली चैप्टर का। तो यहाँ पे ट्रेंड पता चल रहा है, दस मार्क्स के लिए ये रेगुलर बेसिस पे आता है चैप्टर, कौन सा, कॉस्ट शीट। तो सबसे पहले यहाँ पे अपन लोग ने क्या-क्या देखा ऑप्टिमाइज बुक में, क्या-क्या इंक्लूडेड है। सबसे पहले एक मोटिवेशन कोट, ठीक है, मोटिवेशन कोट के नीचे आपको क्या दिखा, there is something called as a trend analysis. ये ट्रेंड एनालिसिस से आपको पता चल जाएगा कि कौन से चैप्टर में से कितने मार्क्स का रेगुलर बेसिस पे आ रहा है। थर्ड, उसके बाद जब आप पेज को पलटोगे देन इन दैट केस आपको मिलेगा आपका study mentor, your friend, your philosopher and guide. अब ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, यहां पे देखो, read, understand, revise, strengthen, expertise. अगर आपको रैंक में जाना है, से रैंक इलेवन टू फिफ्टी या rank one to ten, single digit rank, then in that case आपको ये बुक को एटलीस्ट पांच बार पढ़ना है, वन टू थ्री फोर फाइव। तो सर क्या ये स्टडी मेंटर, मैं आपको बताता हूं। देखो जब आप कोई चैप्टर करोगे तो उस चैप्टर में कहने से बतेरे कॉन्सेप्ट्स होंगे, बतेरे एज इन बहुत सारे, राइट। सो जो इतने सारे मेरे पास कॉन्सेप्ट्स अवेलेबल है, वो मैं जब रोज अलग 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 नए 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 कॉन्सेप्ट्स करते जाऊंगा तो देर आर चांसेस के मैं पुराने वाले कॉन्सेप्ट्स को भूल जाऊं। अरे याद नहीं अब कुछ, भूल गए सब कुछ, ऐसा कुछ अगर आपके साथ हो जाए तो ये एक आपके पास रेडी रेकनर है जहां पे जितने भी कॉन्सेप्ट्स है, जितने भी क्वेश्चंस है, सब एक लाइन में आपके पास अवेलेबल है, ठीक है। तो this will help you recap everything. दूसरा, अब से फॉर एग्जांपल मैंने आप लोगों को करवा दिया क्वेश्चन नंबर से, मैंने एक लेक्चर में आपको करवाया क्वेश्चन नंबर 2, 3 और 4। Just take an example, 2, 3 और 4 मैंने करवाया। अब जैसे ही मैं ये 3 क्वेश्चन करवा दूंगा, पहली बार अपना हो गया है तो आप लोग इसको टिक मार्क कर दोगे, मेरे बोले बिना आपका यहां पे टिक मार्क आ जाना चाहिए। अब क्या एक बार मैंने जो करवाया उससे काम हो जाएगा क्या? द आंसर इज नो। तो आपको फिर जब आप खुद का रिवीजन करोगे, समझो आपने 2 3 4 किया तो आप वहां पे सेकेंड टाइम टिक मार्क करोगे। फिर जब आपको याद आएगा अरे वापस से चलो कॉस्ट शीट रिवाइज करना है, तो जैसे ही आप ये बुक ओपन करोगे आपको याद आएगा अरे मेरा ये दो ही बार रिवाइज हुआ है, चलो मेरे को और उसको रिवाइज करना है। हो सकता है इसमें से कुछ आपको लगे कि यार एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे देखो यहाँ पे मैंने लिखा है मास्टर सम, यहाँ पे देखो मैंने लिखा है मास्टर सम, तो एग्जाम के टाइम के लिए ये आपने इसको हाईलाइट इंपॉर्टेंट मार्क कर दिया। वैसे ही से फॉर एग्जांपल और एक मेरे को कोई लगा इंपॉर्टेंट है, उसको इंपॉर्टेंट मार्क कर दिया। तो एग्जाम के टाइम पे सीधा आप आओगे अपना, अ, पेपर देखे टैक्स का और ओपन किया आपने ये क्वेश्चन, ओपन किया आपने ये question and you will be able to answer it, no tension whatsoever. So revision के लिए भी एग्जाम टाइम पे काम आ जाएगा आपको। आपने पर्टिकुलर चैप्टर, पर्टिकुलर चैप्टर के क्वेश्चंस कितनी बार किए, ऐसे फॉर एग्जांपल हो सकता है ये मेरा एक एक करके टिक हो, बट यहाँ पे मेरा ये, ये मेरा एक सब टिक हो गया है, बट ये मेरा खाली दो ही बार हुआ है। तो आपको ध्यान आएगा नेक्स्ट टाइम जब रिवाइज कर रहे हो कि पहले ये तीन को निपटा दो, क्योंकि ये आपका सेकेंड रिवीजन भी बाकी है। फिर आपको आपके पास खुद का टारगेट रहेगा, नहीं यार मुझे ये चार बार करना है, मुझे ये पांच बार करना है, जब तक पांच बार नहीं होगा मेरे को एक्सपर्टीज नहीं आएगा, मेरे को रैंक वन टू फिफ्टी नहीं आएगा। तो this is like your study mentor, your friend, your philosopher and guide, जो आपको बताते रहेगा that how things are working, how things are working. आपका लेक्चर्स में सर के साथ कितना हो गया है उसको आप टिक कर दोगे, होमवर्क दिया तो होमवर्क हो गया टिक कर दोगे। आपको कोई पार्टिकुलर सम डिफिकल्ट लगा जो आपको इंपॉर्टेंट लगता है उसको आप ऐसे हाईलाइट कर सकते हो। तो आपको लग रहा है कि भाई सब पांच बार नहीं हो पाएगा, बट एटलीस्ट जो मैंने हाईलाइट किया है उसको तो मैं कम से कम पांच बार कर लूं, तो ये आपको एक इंडिकेटर है जिससे आपको पता चलते रहेगा आपका पार्टिकुलर परफॉर्मेंस। इसके लिए मैंने बोला ये है आपका स्टडी मेंटोर, योर फ्रेंड, जो आपको बताएगा आपका कितनी बार क्या-क्या पढ़ के हो चुका है, योर फिलोसोफर जो आपको बोलेगा भाई कितनी बार और पढ़ना है, योर गाइड कहां पे कोई चीज आपसे छूट गई है।
Got it guys? चलो, सो <clears throat> इस हिसाब से यस प्रत्यांशी, उसके आगे का मैं आपको बता दूंगा, you don't have to worry at all. तो this is how the system works, this is how the system works. तो स्टडी मेंटर आपको समझ में आ गया क्या करने वाला है आपका, आपको बताएगा वो your performance analysis. Study mentor is like your performance analysis. Study mentor, your performance analysis. Done guys? चलो, उसके बाद, उसके बाद नेक्स्ट क्या है, ये हो गया। फिर मैंने एक चैप्टर का प्रीव्यू दे दिया ताकि आपको बता रहे कि भाई चलो ये एक प्रीव्यू है, जब भी आप रिवाइज करने बैठो आपके पास एक प्रीव्यू रेडी होना चाहिए। फिर बाद में आता है आपका यस Introduction. सो बेसिकली मैं कॉन्सेप्ट्स करवा रहा हूं, कॉन्सेप्ट्स है, कॉन्सेप्ट के बाद उसका एक पूरा फॉर्मूला है। ये देखो, ये फॉर्मूला इधर मेरे पास लिखवा दिया है मैंने, कॉन्सेप्ट है, फॉर्मूला है, डायग्राम है जहां पे भी जरूरत हो। बोलते हैं ना, एक कहावत है कि जो देखते हो वो जिंदगी भर याद रहता है, है कि नहीं? मूवीज दो तीन, एक बार भी कोई मूवी देखी उसका सीन याद रहता है, यहां पे क्यों भूल जाते हो फिर? तो पिक्टोरली पिक्चर देखते हैं ना, तब आपको सब चीजें याद आती है। कंटेंट है, फिर उसका जो फॉर्मेट है, थियोरी है, हर एक चीज मैंने यहाँ पे कवर किया है। You don't have to do anything else whatsoever, ठीक है। फिर बाद में क्वेश्चन एंड आंसर स्टार्ट होते हैं और मैंने सोल्यूशन भी दे दिया ताकि कभी आपका कोई लेक्चर मिस हो जाए तो आपके नोट्स इनकम्प्लीट नहीं रहने चाहिए, अदरवाइज इधर उधर दर बदर भटकते रहोगे नोट्स के लिए। So obviously that should never happen. Got it guys? समझ में आ रहा है, कॉन्फिडेंस आ रहा है दैट यस यार इसको सच्ची में कर डाला तो लाइफ झिंगा लाला, यस सच्ची में, है कि नहीं? चलो डन। फिर बाद में ये हो जाएगा आपका, तो उसके बाद जितने भी दुनिया भर के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस है वो मैंने सारे ले लिए। उसके बाद जो थियोरी है वो भी मैं करवा दूंगा और एंड में मैंने दे दिया है चैप्टर का एक समरी। ये चैप्टर का समरी कर लिया, ये इसका एक कॉस्ट शीट का स्टेटमेंट कर लिया, तो यादें सब ताजा हो जाएंगी। तो प्रीव्यू के बाद आते हैं अपन लोग कंटेंट पे। कंटेंट में आता है मेरा थियोरी कॉन्सेप्ट्स, उसके बाद आता है मेरा फॉर्मूलाज या जिसको अपन बोलते हैं फॉर्मेट, तो फॉर्मूला फॉर्मेट एंड हर एक चीज जहां पे भी मुझे लगता है पिक्टोरल है मैंने वहां पे पिक्टोरल दिया है, तो फॉर्मूला फॉर्मेट आ गया। और उसके बाद practical question and answers, practical question and answers. And अब आप लोग को एक अलग से बुक मिलेगी for my MCQs, multiple choice questions for the first time introduced by ICAI in this subject. जी हाँ, फर्स्ट टाइम ये एमसीक्यूज भी अपन लोग करने वाले हैं और इसके लिए मैंने अलग से एक बुक ही बना दिया है, ठीक है। So separately multiple choice question का एक बुक मिलेगा आपको जिसमें सारे चैप्टर्स के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, वो भी क्लास में ही आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। यस, मजा आने वाला है ना बॉस? यस, बिल्कुल। और फिर बाद में एंड में आता है आपका समरी ऑफ एवरी चैप्टर। चलो गाइस, अभी क्लियर? तो एमसीक्यूज, जी हाँ, एमसीक्यूज भी क्लास में ही हो जाएगा शंबिल, ठीक है, डन गाइस। तो ये सारी चीजें आप लोग ऑप्टिमाइज में करने वाले हो। डन है ना, डन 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 डन। और इस, इस प्रैक्टिकल क्वेश्चन एंड आंसर में मैं आपको बता दूं गाइस, इस प्रैक्टिकल क्वेश्चन एंड आंसर में, इस समरी ऑफ एवरी, इस, इस, इस थ्योरी में, फॉर्मूला में आपका मॉड्यूल बसता है, आपका आरटीपी बसता है, आपका एमटीपी बसता है, आपका पास पेपर बसता है। ठीक है, done guys, done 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 done. So अब मेरा optimised which is my detailed book वो भी कवर हो गया है। एंड फिर अपन लोग करेंगे revision lectures, revision sessions of all chapters मेरे ऑलरेडी यूट्यूब पे है और भी मैं आप लोग को जरूर करवाऊंगा। यस यस प्रत्यांशी, डन। सो ये है आपकी समरी बुक जिसमें एग्जाम के लिए लास्ट डे रिवीजन आता है। ये समरी बुक से मैं रिवीजन यूट्यूब वीडियो बनाऊंगा। सो, अब ये देखो, ये ऑप्टिमाइज्ड बुक हो गया। ऑप्टिमाइज्ड के बाद मैजिक बुक आएगा। मैजिक बुक, मैजिक बुक मैं आपको बता दूं, magic book is a summary version of optimised book and summarised version of optimised book. And मैं आपको एक बात क्लियरली बोल दूं दैट यस, इस मैजिक बुक के रिवीजन लेक्चर्स आएंगे यूट्यूब के ऊपर, ऑलरेडी है और भी आएंगे revision lectures on YouTube. Yes, तो यूट्यूब चैनल विदाउट फेल अभी का भी सब्सक्राइब कर लेना, अगर नहीं किया है तो काफी सारी इंफॉर्मेशन वहां पे आएगी। सो CA sankalp kanstiya का यूट्यूब चैनल है and at the same time मेरा एक Telegram चैनल भी है, उसका भी लिंक आप लोग को व्हाट्सएप कर देंगे, वो भी ज्वाइन कर लेना, वहां पे भी आप लोग को सारी चीजें दे दूंगा। प्लस मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर, कभी क्या बोला मैंने अभी थोड़ी देर पहले, कोई मुश्किल कोई परेशानी आए, आपको लगे कुछ ठीक नहीं हालात, मुझसे कहो ओके, तो कुछ भी इशू हो छोटा मोटा, you can always reach out to me on this number. अब हो सकता है मैं आपको इस नंबर पे इमीडिएटली रिप्लाई ना करूं। क्यों सर ऐसा क्यों? क्योंकि मैं इतना बिजी रहता हूं, मेरे दिन के छह छह सात सात घंटे के लेक्चर्स होते हैं, तो कई बार मैसेजेस मिस हो जाते हैं। बट आप एक रिमाइंडर भेज दो, sir reminder 1, reminder 2, reminder 10, reminder 8, मैं आपको देख के रिमाइंड करके रिप्लाई कर दूंगा। बट अगर आपको रिप्लाई कर चाहिए तो आज का आज आप सब मुझे एक व्हाट्सएप करेंगे दैट सर आई एम, जो भी आपका नाम है, I am X Y Z from जो भी आपकी लोकेशन है, Mumbai for example, and ready to score 100 marks in cost and FM. ये आप आज का आज मुझे व्हाट्सएप कर देंगे सो दैट मेरे ध्यान में रहे दैट यस ये अपना ही स्टूडेंट है और इसको फ्यूचर में कभी कुछ डाउट आता है so I should be ready to reply. Okay guys, done? ठीक है, तो ये आपको आज मेरे को व्हाट्सएप करना है, रेडी टू स्कोर कितना, 100 आउट ऑफ 100। चलो, सो अब काफी हद तक अपना डिस्कशन हो चुका है। जैसा मैंने बोला हर एक चैप्टर का आपको रिवीजन लेक्चर्स ऑलरेडी है, फ्यूचर में भी आएगा, सब चीज आपको अवेलेबल कर दी जाएगी। हाँ तो हाँ चलो ठीक है, डन, क्लियर है इधर तक? किसी को कोई डाउट? डन है सबको, समझ में आ रही है बातें? ठीक है, अब मैं आप लोग को बता दूं कैसे ये पूरा का पूरा सब्जेक्ट आईसीएआई ने डिवाइड किया है। भाई आईसीएआई का एग्जाम है तो उसी के पद चिन्हों पर अपन चलेंगे तो अपने लिए सही रहेगा, है कि नहीं मित्रों? तो कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट को आईसीएआई ने डिवाइड किया है दो पार्ट में। पहला है मॉड्यूल 1 और दूसरा है मॉड्यूल 2। ऐसा मैं नहीं, आईसीएआई खुद कह रहा है। ये देखो मॉड्यूल 1 एंड मॉड्यूल 2। आप मेरा ऑप्टिमाइज्ड लेंगे तो मेरे ऑप्टिमाइज्ड में भी मैंने इसी हिसाब से डिवाइड किया है। क्या है ये चैप्टर्स जो मॉड्यूल 1 में है, तो मैं खाली आपको लिखवा देता हूं। Introduction to cost and management accounting, hard core theory chapter, मतलब hard core theory chapter. First chapter तो लास्ट में किया जाता है, इतना थियोरी है। चलो दूसरा मटीरियल costing. क्या होने वाला है एक एक चीज में वो अपन कल के लिए डिस्कशन रखते हैं, आज ही सब बता दूंगा तो कहीं हैवी ना हो जाए। मटीरियल costing, लेबर costing, फिर there is something called as overheads. फिर फोर्थ चीज जो अपन लोग यहां पे करने वाले हैं, यस, ओवरहेड्स। इसके बाद में आता है आपका activity based costing which is chapter five, थोड़ा इसको ऊपर ले लेते हैं। फिर आएगा कॉस्ट शीट एंड देन है cost and management accounting, sorry cost accounting system. ठीक है, तो ये आपका बनता है मॉड्यूल वन। कितने चैप्टर्स है? One two three four five six seven. आओ ये देखो इंस्टीट्यूट को, इंस्टीट्यूट को देखो, ये देखो सेम तरीके से डाला है यहाँ पे। अगर आप अपना ऑप्टिमाइज्ड भी खोलोगे ना, जब आपका मॉड्यूल वन खोलोगे आपको ये सात चैप्टर्स ही दिखेंगे। जैसा मैंने बोला था पूरा का पूरा मैं आईसीएआई के पैटर्न को फॉलो कर रहा हूं ताकि आप लोगों को कोई टेंशन ना रहे। ओवरहेड्स हाफ सीए वाला, हाँ वही वही हाफ सीए वाला <laughs> वो वाला ओवरहेड्स नहीं सर, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, एवरीथिंग इज गोइंग ओवरहेड्स <laughs> वो वाला नहीं। <laughs> चलो फिर बाद में आते हैं अपन लोग मॉड्यूल टू के ऊपर। मॉड्यूल टू में आपको दिखेगा यूनिट एंड बैच costing. चलो मैं लिखवा देता हूं आप लोग को यहाँ पे वो भी। So, इधर चैप्टर का नंबर भी लिख सकते हैं अपन, one two three four five six and seven. Okay, फिर आता है यहाँ पे यूनिट एंड बैच, फिर जॉब। अब यहाँ पे ओल्ड सिलेबस में there used to be something called as contract also, but अभी आपको खाली जॉब के हिसाब से करना है। फिर है process, joint product, service. So process costing, joint and by product, फिर है service costing, right, and then my favourite standard costing, marginal costing and budgetary control. और इनका chapter number eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen and total fifteen chapters जो अपने को पढ़ने हैं फॉर आवर सिलेबस। ठीक है, समझ में आ रही है बातें? डन।
Done guys, done done done. चलो ओके। सो ये अभी कुछ लिखो मत, डोंट वरी। अच्छा अभी मैं आपको ये और एक चीज बता दूं कि क्या होने वाला है सिस्टम, अपना सिस्टम कैसे होगा। तो से आप लोग अगर लाइव में हो देन इन दैट केस क्या होगा, एक तो मेरा लाइव लेक्चर होगा, इस लाइव लेक्चर का बैकअप डाल दिया जाएगा गूगल ड्राइव के ऊपर, इसका बैकअप डाल दिया जाएगा गूगल ड्राइव के ऊपर, ठीक है। एट द सेम टाइम जो मैं नोट्स लिखवा रहा हूं, जो भी मेरे हैंड रिटन नोट्स है गाइस सुनो, जो भी मेरे हैंड रिटन नोट्स है ना, जैसे जो भी मैं लिखवा रहा हूं, ये सारे के सारे hand written notes daily basis पे ये भी गूगल ड्राइव पे अपलोड कर दिए जाएंगे। जी हाँ, बट इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग लिखने में काम चोरी करो, नो। सी आप लोग अभी अठारह उन्नीस बीस साल के ऊपर के लोग हो, तो मुझे उस चीज का टेंशन लेने की आई होप जरूरत नहीं हो कि आप लोग लिख रहे हो कि नहीं लिख रहे हो। वो एक यू हैव टू बी, बोलते हैं ना, दिल से अपने आप को प्रॉमिस करो कि यस करना है, दिल से मेहनत करना है, एंड वहां पे कोई काम चोरी नहीं चलेगी। ओके, उसके बाद हैंड रिटन नोट्स के बाद यहां पे, uh, देयर इज अ सिस्टम के गूगल ड्राइव पे अपलोड करते हूं मैं शेड्यूल कि भाई मेरा कितना क्या हुआ है। तो कभी आपको फ्यूचर में अगर रिवाइज करना है तो ये शेड्यूल से आपको पता चल जाएगा कि कौन से डे में मैंने कौन सा टॉपिक में कौन सा कॉन्सेप्ट में कौन सा क्वेश्चन करा है। यस, इतना डिटेलिंग तो आपको फिर और कुछ भी करने की जरूरत, मतलब कुछ और अगर आपको से फॉर एग्जांपल अभी आपने लाइव में अटेंड कर लिया, आपको चीजें समझ में आ गई, आपको रिवाइज बहुत टाइम बाद से दो महीने बाद आप रिवाइज कर रहे हो और आपको याद आया कोई कॉन्सेप्ट और आपको याद नहीं आ रहा है कि अरे यार वो कॉन्सेप्ट मैंने कब किया था, कहां पे किया था, याद नहीं आ रहा, एक बार रिवाइज कर लेता हूं, तो आपके पास हंड्रेड परसेंट बैकअप है। तो आप क्या करोगे, आप जाओगे गूगल ड्राइव के ऊपर, ये शेड्यूल होगा, शेड्यूल को आप डाउनलोड करके देख लोगे कि अच्छा यहां पे डे ट्वेंटी वन में लेक्चर नंबर वन में सर ने ये वाला कॉन्सेप्ट और ये वाला क्वेश्चन करवाया है। समझ में आया गाइस? डन। सो ये सारी चीजें हमारी तरफ से आपको गूगल ड्राइव पे प्रोवाइड की जाएगी। Backup, hand written notes and schedule on daily basis. मतलब जैसे ही मेरा चैप्टर हुआ मैं आपको कर दूंगा अपलोड, आई मीन जैसे ही मेरा सेशन हुआ रादर अपलोड कर दिया जाएगा regularly, right. So module one में कितने चैप्टर्स है बच्चा? मॉड्यूल वन में है सेवन चैप्टर्स एंड मॉड्यूल टू में कितने चैप्टर्स है बेटा? मॉड्यूल टू में है एट चैप्टर्स, ठीक है।
ओके, और, और ठीक है, अब मैं आपको बता दूं मेरे पढ़ाने का तरीका जिसके लिए आपने ये लेक्चर ज्वाइन किया है। Yes, and my style of teaching is going to be very very simplistic, जो आपको डे वन से ही समझ में आ जाएगा। क्या पता है, सबसे पहला काम, कोई भी चीज करवाने के पहले मैं आप लोग को दूंगा उसके पीछे का एक एग्जाम्पल, और ये मेरे सारे सेल्फ क्रिएटेड एग्जाम्पल है जो मार्केट से कनेक्टेड है, जो आप डेली लाइफ से कनेक्ट कर पाओगे और आपको लगेगा सर ये तो मेरे साथ भी हुआ है, और मैं बोलूंगा क्या आपने तब costing का कॉन्सेप्ट अप्लाई किया था? आप बोलोगे नहीं सर, मैं बोलूंगा अब से अप्लाई करना। तो ये एग्जाम्पल, एग्जाम्पल कनेक्टेड ऐसे आपके साथ एग्जाम्पल बनाऊंगा मैं कि आप खुद वो एग्जाम्पल से कॉन्सेप्ट को कनेक्ट करोगे, आप खुद कॉन्सेप्ट को कनेक्ट करोगे और इस कॉन्सेप्ट से अपन लोग डिराइव कर पाएंगे फॉर्मूलाज। तो फॉर्मूला को रट्टा मारना है या डिराइव करना है? बोलो बोलो, चल चल। करेक्ट सर, 101% सर डिराइव करना है, बट डिराइव करने के लिए कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। कॉन्सेप्ट कहां से आता है भाई? एग्जाम्पल से। कॉन्सेप्ट कोई ऊपर वाला ऐसे गिराता तो है नहीं, चलो कॉन्सेप्ट बन गया, चलो गिर जाओ, कॉन्सेप्ट बन गया गिर जाओ। No, it is this, this concept has come how? By example. कुछ ना कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल हुआ होगा कहीं ना कहीं, उस प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के बदौलत कॉन्सेप्ट आया होगा, उसके बदौलत फॉर्मूला डिराइव हुआ होगा। वो एग्जाम्पल क्या है वो आपको आपका भाई पढ़ाएगा पहले, डोंट वरी। और मैं आपको बोलता हूं मेरे एग्जाम्पल ऐसे होंगे जो लाइफ टाइम तक आप याद रखोगे। यस, ये मेरी गारंटी है, इतना आप मेरे पे छोड़ देना, life time you will be able to remember it. In fact मेरा सेशन ही मैं एग्जाम्पल से स्टार्ट करने वाला हूं, and, and that's how the tone is going to be set. क्या बोलता है पब्लिक? ऑल सेट? तरीका सही लग रहा है? लग रहा है अपन लोग इसी हिसाब से करना चाहेंगे? डन। अब मेरा नेक्स्ट चीज जो मैं आप लोगों को पूछना चाहता हूं, your expectations from me as a student. देखो अब अपने को, अब अपने को आने वाला, आने वाला ऑलमोस्ट टू एंड हाफ टू थ्री मंथ साथ में बिताना है, तो मैं आप लोगों को पूछना चाहता हूं आप लोगों की क्या एक्सपेक्टेशंस है मेरे पास से, ठीक है ना। ये भी तो जरूरी है कि मैं आप लोग से समझ लूं आप क्या चाहते हैं। तो you tell me your expectations.
Your expectations के सर प्लीज uh, ऐसे तो ये चीज तो करवाना ना सर, सर ये ना मेरा वीक है, थोड़ा इस पे ध्यान देना ना sir, anything that you are expecting from me. देखो आज मौका है, दस्तूर है, बोल दो भाई क्या चाहिए आपको मेरी तरफ से। Your wish is my command, tell me. To make lectures interesting at your honour sir, हर एक लेक्चर इंटरेस्टिंग होगा, ये मेरी गारंटी है, एंड वो इंटरेस्टिंग बनेगा इस स्टाइल से, ये आपको मैं बता सकता हूं। So first sir lectures interesting banana please, ठीक है, लेक्चर्स को जरूर इंटरेस्टिंग बनाएंगे। सेकंड और कुछ, और everybody please participate and tell me, फिर मैं मेरे पॉइंट्स बोलूंगा, मुझे क्या चाहिए या आपके क्या एक्सपेक्टेशंस होने चाहिए थे। होमवर्क डाउट सॉल्विंग, पलक का बहुत अच्छा पॉइंट है कि सर होमवर्क तो दे दोगे आप, बट अगर वो होमवर्क में हमारे को डाउट आया तो आप सॉल्व करोगे ना सर? जरूर करेंगे। Homework doubts solving. Next कि सर क्लास में माहौल बना रखे अपन लोग, ओके सर लेक्चर इंटरेस्टिंग बनाएंगे और माहौल भी बनाएंगे, उसका टेंशन ना लीजिए। हाँ सर कोर्स इतना सारा है, कॉन्सेप्ट्स हम लोग भूल जाएंगे, तो आर्या जी पूछ रही है सर उसके लिए आप क्या करोगे? करेक्ट, उसके लिए regular revision on daily basis. तो अपन क्या करेंगे पता है, जब मैं नेक्स्ट डे का लेक्चर स्टार्ट करूं, क्यों ना उसके पहले मैं, उसके पहले जैसे ही मैं सेशन स्टार्ट करूं, क्यों ना उसके पहले लास्ट में जो भी हुआ था, बैच लास्ट लेक्चर में जो भी हुआ था उसको पहले रिवाइज करवा दूं। क्या बोलती है राहुल जी, क्या बोलती है, सही है आर्या जी, बराबर? So regular revision on daily basis करेंगे तो आप आगे का भूल ही नहीं पाएंगे। हाँ, फिर test after chapter complete, okay test after chapter completion, okay system set हो चुका है। Next, hmm, next, be an expert like you in costing. मेरे जैसा एक्सपर्ट बनना चाहते हो, पक्का बना दूंगा, बस एक चीज आपसे चाहिए, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। मैं भी आपके जैसा ही था, एक्सपर्ट तो नहीं बोलूंगा अपने आप को, आज भी मैं सीख ही रहा हूं, मैं अपने आप को यही मानता हूं, बट प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस।
Oh, Yashasvi has hit the bullseye. Sir please motivation देते रहना। एज स्टूडेंट्स इतना प्रेशर होता है, प्लस इतने सारे लेक्चर्स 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 में हम लोग इतने लॉस्ट हो जाते हैं दैट कहीं ना कहीं डीमोटिवेटेड फील हो जाते हैं सर कि क्या हम लोग सही कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं। So yes, there will be regular motivations as well. Hand written notes बनवा दीजिएगा। शम्बिल, वेरी वेल सेड। मेरा एक कॉन्सेप्ट है जिसको मैं बोलता हूं स्टूडेंट नोट्स। सर ये स्टूडेंट नोट्स क्या होता है? यही होता है हैंड रिटन नोट्स। मेरा एक कॉन्सेप्ट है जिसको मैं बोलता हूं student notes. It is nothing but hand written notes जो आप बनाओगे क्लास के लेक्चर के इटसेल्फ। हार्ड कॉन्सेप्ट्स को स्लो सिखाना। <laughs> ओके ठीक है। सो मैं इधर शुभांकर का एक इजी वे में लिखता हूं that to make difficult concepts easy. Shubhankar ji आप यही बोलना चाहते हो, to make difficult concepts easy. Done sir. Study tips. So motivation के साथ साथ इधर मैं लिख देता हूं स्टडी टिप्स भी आपको देते रहूंगा। एग्जाम के प्रेजेंटेशन के लिए टिप्स दीजिएगा, तो जो टेस्ट है उसमें वो चीज डिस्कस की जाएगी आप लोगों के साथ। Okay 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 okay. So so exam presentation tips मैं इधर लिख देता हूं भाई। एंड मैं आपको बता रहा हूं खाली मेरे ही सब्जेक्ट का नहीं, हर एक सब्जेक्ट का मैं यहां पे आपको टिप्स देते रहूंगा। यस, और मैं क्या करूंगा पता है, बीच बीच में जैसे ही मेरा कोई चैप्टर हो गया अपन लोग एक काइंड ऑफ अ क्विज जैसा खेलेंगे, जहां पे मैं आपको क्वेश्चन पूछूंगा, आपको जवाब देना है, क्वेश्चन पूछूंगा, आपको जवाब देना है। तो उससे आपका एमसीक्यू का भी प्रिपरेशन हो जाएगा और उससे आपको भी एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा। चलो, so I think can I say ये एक्सपेक्टेशन मेरी तरफ से मैं ले लेता हूं। एक बात बोलना चाहूंगा इस चीज के, तेरे सारे दुख मेरे, मेरे सारे सुख तेरे। आज से याद रखना ये बात, जब तक आप चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं बन जाते तब तक ये सारी चीजें मैं करवाने का आपके साथ एक प्रण लेता हूं। ओके, आपकी तरफ से मुझे क्या चाहिए, आपकी तरफ से मुझे क्या चाहिए मैं आपको बताता हूं, जो किसी ने यहां पे नहीं बोला, and that is regular communication. Otherwise है ना लॉस्ट हो जाओगे। हाँ, तो मैं आपको पूछते रहूंगा, आपको जवाब देते जाना है। अगर वहां पे किसी ने जवाब देना बंद किया तो लाइव से आपको बाहर कर दिया जाएगा, क्योंकि वरना मुझे कैसे पता चलेगा आप लोग ध्यान दे रहे हो कि नहीं। चलेगा, दोगे कि नहीं दोगे? तो रेगुलर कम्युनिकेशन।
ये मेरी एक्सपेक्टेशन है आप लोग की तरफ से। प्लस मैं तो चाहूंगा hundred percent attendance. I understand कभी कभी बीमार बीमार हो गए, बट फिर भी मैं तो चाहूंगा आप अटेंड करो। मतलब एक कहावत है मेरे लेक्चर्स में जो यूजुअली मैं सीए फाइनल वालों को बोलता हूं, जान जाए पर लेक्चर ना जाए, क्योंकि कैसा है चीजें कनेक्टेड होती है, तो कई बार वो लेक्चर मिस हो जाता है ना, फिर आगे का कनेक्शन थोड़ा छूट जाता है। इवन दो मैं ट्राई करूंगा कि कनेक्शन के साथ भी कभी आप लेक्चर मिस करो तो भी आप बैठो और आगे अटेंड करते जाओ, बट फिर भी रहे तो अच्छा है, ठीक है। सो हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस मुझे चाहिए। And third is practice through homework and tests. ये आप लोगों के हाथ में। होमवर्क मैं दूंगा बट आप करके नहीं आए, या टेस्ट में लूंगा बट आपने नहीं दिया, तो इन दैट केस इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, तो ये नहीं होना चाहिए, है ना। सो प्लीज ये तीन चीज आप लोग मुझे कमिट कर दो। ये one two three four five six seven eight, कितने डिमांडिंग हो रहे तुम लोग, ये आठ चीज मैंने कमिट कर दी, ठीक है। चलो डन, ओके ओके ओके, चलो। सो इस पॉजिटिविटी के साथ, इस कॉन्फिडेंस के साथ दैट यस मजा आने वाला है इस सब्जेक्ट में। टेस्ट uh, में गलतियां हो तो क्लियर कर देना प्लीज जरूर। सो, वो इधर अपना जो था ना hundred percent home homework doubt solving में, तो वो उधर अपन ध्यान ले लेंगे, ठीक है। चलो अब ये अपना टोन सेट हो चुका है। अब मेरे को है ना बहुत मन कर रहा है कि मैं पढ़ाना स्टार्ट करूं, बट आज फर्स्ट सेशन है तो मैं उसको लाइट रखना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि ठीक है एक एक पॉजिटिव एनवायरमेंट रहे, बट कल से तो पढ़ाना स्टार्ट करने वाला हूं, वो बात की गारंटी है। अब मैं आपको सिर्फ बता दूं कि मैंने इस सब्जेक्ट को कैसे डिवाइड किया है। So CA inter cost and management accounting को मैंने कैसे डिवाइड किया है वो मैं आपको बताना चाहता हूं। मैंने इसको डिवाइड किया है through phases. Nandini that will discuss. मैंने क्या किया पता है, मैंने इस पूरे सब्जेक्ट को डिवाइड किया है इनटू फोर फेजेस। जी हाँ, हाँ यस, कल क्लास है ना, हंड्रेड परसेंट क्लास है कल। Phase one, phase two, phase three and phase four. जी हाँ, फेज वन में आते हैं मेरे टॉपिक्स, कुछ टॉपिक्स। फेज वन में मैंने कुछ टॉपिक्स को डिवाइड किया है। सो यहां पे प्लीज एवरीबॉडी ध्यान देना। And those topics for me are cost sheet, material, labour, overheads. ये हो गया आपका एक फेज, ठीक है। एग्जाम में भी आपको रिवाइज इस फेज के हिसाब से ही करना है। Yes, you heard that right. Second phase मेरा आता है मार्जिनल, ठीक है, marginal, standard and budgetary. This is going to be another phase. तो ये फेज आप क्यों बता रहे हो सर? मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आपको जब रिवाइज करना है ना, आप अपना रिवीजन इस हिसाब से, इस फेज के हिसाब से कर सकते हो। यस, फिर बाद में आता है फेज थ्री, ठीक है, फिर बाद में आता है फेज थ्री। फेज थ्री में मेरे जो चैप्टर्स है एंड लास्ट में फेज फोर। तो फेज थ्री के मेरे चैप्टर्स मैं लिख रहा हूं, they are cost accounting system, पहले उससे ज्यादा process, process costing, joint and by products, activity based costing and cost accounting system. And जो मेरा लास्ट फेज है जिसको मैंने फेज फोर का नाम दिया है, this phase will cover the remaining topics which is your service costing, job costing, unit and batch costing and introduction to cost and management accounting. Introduction to cost and management accounting. So phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, ये चार फेज बना के मिलता है मेरा, yes, total 100 marks which is going to be for your examination. And आपको भी रिवाइज, मैं आपको बता रहा हूं, आपको भी रिवाइज इस फेज के हिसाब से ही करना है और मैं भी हो सकेगा उतना फेज वाइज ही आप लोगों को चीजें करवाते जाऊंगा। अभी क्लियर गाइस? तो देखो टोटल कितना, 4 यहां पे, 3 7, 4 11 एंड 4 15। Got it guys? ठीक है, सो इस फेज के हिसाब से देखो पढ़ना रहेगा। डन गाइस? चलो अब एक लास्ट चीज बता देता हूं before we wrap up for today, and that is going to be your paper pattern. जी हाँ, paper pattern is going to be 100 marks. इस 100 मार्क्स में से 30 मार्क्स का है multiple choice questions and 70 marks का है डिस्क्रिप्टिव। इसमें केस बेस्ड सिनारियो आएगा जिसमें क्वेश्चंस होंगे ऑफ वन, क्वेश्चंस ऑफ 1 और 2 मार्क्स ईच, समझे? एंड दूसरा है 70 मार्क्स डिस्क्रिप्टिव, 70 मार्क्स डिस्क्रिप्टिव। ये 70 मार्क्स जो आपका डिस्क्रिप्टिव होने वाला है, इसमें ICAI can, uh, play with few few things. So इसका मोटा मोटा अगर मैं आप लोग को एक, uh, पैटर्न बताऊं, देन इन दैट केस देखो क्या करेंगे वो लोग, इसमें आप लोग को ऑप्शंस भी दिया जाएगा। सो से फॉर एग्जांपल 20 मार्क्स का एक क्वेश्चन आ जाएगा एंड जो बचा रिमेनिंग है, so what they may do is this also, so 25 marks का एक क्वेश्चन एंड जो रिमेनिंग 45 मार्क्स है उसको 15 मार्क्स इनटू 3 क्वेश्चंस करके भी इंस्टीट्यूट कर सकता है। तो लेट्स सी, uh, that institute can play within itself. तो इसके ऊपर अपने को कहीं पे भी स्टिक नहीं होना है। हाँ, बस we should know that approximately 30 marks का एमसीक्यूज आएगा एंड 70 मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव आएगा। एंड 70 मार्क्स में केस बेस्ड सिनेरियो होगा जिसमें एक एक दो दो मार्क के क्वेश्चंस इंस्टीट्यूट पूछेगा। Are we clear everybody? क्या इधर तक सब आपको समझ में आ गई है बातें मेरी? डन। चार फेज। ओके, नेगेटिव मार्किंग है क्या सर एमसीक्यू में? No negative marking, no negative marking in MCQ, ठीक है? So no negative marking, yes, okay. अब ये फेज आज मैं मेरे स्टोरी पे, तो देखो अभी तुम लोग मुझे वो व्हाट्सएप करने ही वाले हो ना, क्या व्हाट्सएप करने वाले हो? अपना नाम एंड साथ में मेरे को एक प्रॉमिस दे रहे हो, I am this ready to score 100 marks in cost and FM, WhatsApp कर रहे हो आप लोग मेरे को, राइट? ये इसके साथ मैं अपनी स्टोरी पे डाल रहा हूं और तुम भी अपनी स्टोरी पे ये डाल दोगे that this is how our subject is going to be phased out, so that ये आपके लिए भी एक रिमाइंडर है और मेरे लिए भी एक रिमाइंडर है that yes this is how we are going to approach our subject. ले लिया है मैंने गूगल ड्राइव वाला, जो जब देख रहा है वो तब डाल देगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या बोलते हो public? Done guys, awesome, simply awesome, ठीक है ना। सो ये मैनिफेस्टेशन अपन लोग ने कर दिया है एंड अब इस मैनिफेस्टेशन से पीछे नहीं हटना है। जान लगा देंगे सर, जान लगा देंगे। बट आज जो बात कही है, आज से एक साल बाद जब रिजल्ट आएगा ना सर, आपको प्रूव करके दिखा देंगे that yes we have done what we had promised. Done guys, आज के लिए इतना काफी है। जैसा मैंने बोला धीरे धीरे लेवल बढ़ाते जाऊंगा। आज और पढ़ा दिया तो कहीं ओवरहेड्स ना चले जाए, तो इसलिए आज मेरे को बस आप लोग को देना था एक छोटा सा Introduction ऑफ माई सेल्फ। तो आज मैंने क्या करवाया, intro of myself and you can say subject and एक पैटर्न अपन लोग ने डिस्कस कर लिया। ओके, कल हार्डकोर costing स्टार्ट होने वाला है गाइस, तैयार रहना, फ्रेश होके आना एकदम, and let's do it. And जैसा मैंने बोला है, तीन चीज आपसे, कम्युनिकेशन, रेगुलरिटी, राइटिंग प्रैक्टिस। चलो, time for me to say hasta la vista guys. So आज जो भी पढ़ा, छोटा सा रिकैप।
आप लोग को करवा देता हूं। अपने बारे में मैंने जरा बताया, आप पढ़ रहे हैं chartered accountant company secretary, first attempt, intermediate clear and first attempt chartered से, worked with JP Morgan for 4 years, teaching at CA intermediate and final level for the last 10 years, एक decade से मैं पढ़ा रहा हूं, with students ranging from even 100 out of 100 in the subject that we are studying. Practically आप लोग को हर एक चीज कनेक्ट करवाऊंगा मैं मार्केट से, एंड, uh, आफ्टर एवरी सेशन कुछ नया सिखाऊंगा जिससे आपको भी लगेगा दैट यस सर मजा आया। ठीक है, चलो डन। मराठी में बाय एंड थैंक्स कैसे बोलते हैं? चला मंडळी आभारी आहेत, भेटूया लवकरच। बराबर बोला क्या मैं? ओके खंडेलवाल जी, चलो thank you, thank you so much Yashu, Gaurav, Nani, Nandini and I mean so many names, everybody, thank you so much, take care. So excited for tomorrow? Me too. I am so excited for the next 2.5-3 months that we are going to be together. Bye-bye. Hasta la vista. See you all tomorrow. Take care. अच्छा, बाकी सब चीजें गूगल ड्राइव पे अपलोड हो जाएगी। 2-3 दिन एडजस्ट होने को आपको शायद लग सकता है, आ, मेरे साथ नहीं, इन जनरल अभी नया टेक्नोलॉजी आप लोग ने शायद अडॉप्ट किया हो तो लाइव लेक्चर्स देख रहे हो या व्हाट एवर इट इज, 2-3 दिन लगेगा, 2-3 दिन देना, पैनिक मत होना, फिर सब चीज सेट हो जाएगी। मेरे साथ तो कल से ही आप लोग एडजस्ट होना चालू हो जाओगे। कल के बाद हर लेक्चर का आप वेट करोगे, देखना कि सर कब होगा आपका लेक्चर, सर थोड़ा और ले लो ना, कब होगा नेक्स्ट लेक्चर, कब होगा सर, और सीखना है सर, और सीखना है, और बातें बताओ ना प्रैक्टिकल लाइफ के बारे में। ये आप लोग से मैं देखना बुलवाने वाला हूं। सोचोगे जब मेरे बारे में तन्हाइयों में। चलो बाय बाय, यस लवकर भेटूया, बाय बाय। ठीक है, और हाँ, ये मेरा कमिटमेंट तुम लोग ने सेट कर दिया है, तुम लोग का कमिटमेंट मैंने सेट कर दिया है। चलो bye bye, see you all, thank you. आज से ही वेट है, बस यही सुनना था। <laughs> चलो ठीक है, तो मुझे आप लोग प्लीज ये भेज दीजिएगा। I will be waiting for this, I will be waiting for this manifestation, this and अपना स्टोरी। स्टोरी में अपन बताएंगे, ये मैं भी डाल रहा हूं अपनी स्टोरी में, नॉट टू वरी। यस, हाँ, तुम लोग इधर ही फोटो ले लो भाई। CA inter by CA Sankalp Kanstiya.